Hello everyone, कैसे हैं आप लोग? Welcome back. आज का जो हमारा टॉपिक है वो ENGLISH WRITING से रिलेटेड है। जब हम इंग्लिश में राइटिंग करते हैं तो बहुत जगह हमें कंफ्यूजन होता है कि हम प्रॉपर अपना सेंटेंस कैसे बनाएं, कहाँ पर फुल स्टॉप लगाएं या कहाँ पर क्वेश्चन मार्क लगता है। खैर वो तो सबको पता है कि क्वेश्चन के एंड में क्वेश्चन मार्क लगता है। कॉमा के बाद क्या सिचुएशन होती है या कहाँ पर हम कैपिटल कैपिटल जो अल्फ़ाबेट होता है वो हमारा यूज़ होता है। ये टॉपिक जो है वो मेरे ख़्याल से सबके लिए कंफ्यूजिंग होता है, क्योंकि जब हम स्कूल से निकलते हैं या जो बेसिक हमारी जो एजुकेशन होती है उसको पीछे छोड़ते हैं तो बहुत सारी चीज़ें हमसे मिस हो जाती हैं। लाइक जब हम राइट करते हैं इंग्लिश में तो बेसिकली हमें पता नहीं होता है या हम हमें कन्फ्यूज़न हो जाता है कि कहाँ पर जो है वो CAPITAL LETTERS लगना चाहिए या किस सेंटेंस का क्या फॉर्म होना चाहिए। सो उसी फॉर्मेट को दिमाग में रखते हुए मैंने सोचा कि मैंने आज जो है वो कुछ बेसिक रूल्स डिस्कस करते हैं जो कि बेसिकली ENGLISH WRITING से रिलेटेड है। ये एक पार्ट में कंप्लीट नहीं होगा, बट फिर भी आ, मैंने कोशिश की है कि इसके दो तीन पार्ट इस तरीके से बनाए जाएं ताकि आपको जो ENGLISH WRITING का एक बेसिक कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाए। ओके, सो उसी आ, जो कॉन्सेप्ट है हमारा, इसी चीज़ को मैंने यहाँ पर आ, जो हमारा आज का टॉपिक है वो बेसिकली CAPITALIZATION का है। ENGLISH WRITING में आपको पता है कि हमें बहुत सारे प्लेसेस में जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं किसी वर्ड में वो हमें कैपिटल लिखने पड़ते हैं, ये सबको पता है। जैसे कि एक मैं छोटा सा एग्जाम्पल बताता हूँ आपको कि ये बात हम सबको पता है कि जब हम किसी भी सेंटेंस का स्टार्ट करते हैं तो फर्स्ट अल्फ़ाबेट जो होता है वो हमारा कैपिटल आता है, राइट। ये बात सबको पता है। लेकिन बीच में क्या सिचुएशन होती है, एंड में क्या सिचुएशन होती है, कॉमा के बाद क्या सिचुएशन होती है, या एब्रीवेशंस जो हम लिखते हैं, जो शॉर्ट फॉर्म्स लिखते हैं किसी नाम का, सो, उसके साथ क्या कंडीशन होती है, इन सब चीज़ों को जो है वो वहाँ पर हमें कंफ्यूजन हो जाता है और जिनको पता नहीं होता है वहाँ पर उनसे गलतियाँ भी हो जाती हैं। छोटे बच्चों के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब छोटे बच्चा इंग्लिश लिखना सीखते हैं, चाहे वो स्कूल्स में हो या बेसिक लेवल पे हो, प्ले ग्रुप्स में हो, सो वहाँ पर जो है एक्चुअली जब हमको पता होगा तो ही जो है वो हम आगे ये बात कन्वे कर सकते हैं। आगे जो हमारे लाइक जिनको कह सकते हैं कि हमारे स्टूडेंट हों या हमारे फैमिली में जो बच्चे होते हैं उनको हम ये चीज़ वहाँ पर सिखा सिखा सकते हैं, तभी जब हमको खुद पता हो, राइट। सो, उसी कॉन्सेप्ट को मैंने यहाँ पर जो है वो समराइज़ करने की कोशिश की है, introduction of writing, writing basics. और इसमें जो पहला टॉपिक मैंने आज यहाँ पर लिया है that is capitalisation का। जैसा कि मैंने अभी बताया, CAPITALIZATION का मतलब सिंपली ये होता है कि ENGLISH WRITING में कहाँ पर जो है वो हमें कैपिटल अल्फ़ाबेट जो है वो लिखना होता है। आपको पता है कि जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं number twenty six A from Z, तो वहाँ पर जो है वो कैपिटल और स्मॉल दोनों फॉर्म में लिखे जाते हैं। सो उसी कॉन्सेप्ट को यहाँ पर लिया गया है, that is capitalization, कि कब हम राइटिंग में इंग्लिश बेसिक जो राइटिंग होती है हमारी वहाँ पर हम कैपिटल अल्फ़ाबेट का यूज़ करते हैं, राइट। So let's start. पहला हमारा यहाँ पर है जो रूल नंबर वन है, always use capital I for the personal pronoun. जब कभी हम सेंटेंसेस लिखते हैं, for example I am going to school, I am playing now, like for example my friend and I, इस तरीके से होता है ना। तो आपको ये चीज़ पता होना चाहिए कि जब कभी हम पर्सनल प्रोनाउन आई का यूज़ करते हैं, चाहे वो सेंटेंस के स्टार्ट में हो, मिडिल ऑफ the sentence हो या एट the end हो, किसी भी पोजीशन पे सेंटेंस के अंदर हम हमेशा आई को कैपिटल ही लिखते हैं। Always use capital I for the personal pronoun. I का मतलब अब ये नहीं कि आपने जो है वो इसको मैं अगर ऐसे लिखूं कि जैसे फॉर एग्जांपल आपने सिनेमा करके लिखा, अब यहां पर जो आई आया हुआ है ये आई जो है वो पर्सनल प्रोनाउन नहीं है, ये आई जो है वो स्पेलिंग में आता है। हम बात कर रहे हैं पर्सनल प्रोनाउन। पर्सनल प्रोनाउन का मतलब ये हुआ कि सिंपली जो हमारे प्रोनाउंस होते हैं। अब आपको अगर ये कंफ्यूजन है कि प्रोनाउन क्या चीज़ होती है तो उस पर सेपरेट वीडियोस हैं, आप वहाँ से चेक कर सकते हैं कि प्रोनाउन क्या होता है, कितने तरीके का होता है। खैर, यहाँ पर हम बात कर रहे हैं कि always use capital I for the personal pronoun I. जब कभी हम I, like I का मतलब मैं, इस फॉर्म में जब कभी हम आई को यूज़ करते हैं तो वहाँ पर जो है वो हम उसको कैपिटल लिखते हैं। मैंने दो एग्जाम्पल लिए हुए हैं यहाँ पर, sorry okay, I am a doctor, यहां पर आप देखेंगे I am a doctor, यहां पर आई जो है वो कैपिटल है। नेक्स्ट यहां पर जो एग्जाम्पल है, my brother and I went hiking last summer, right. So इन दोनों एग्जाम्पल्स में हमारे पास आई है और आप देखें पहला जो एग्जाम्पल है वहां पर I start of the sentence है, दूसरा जो आई है वो मिडिल ऑफ the sentence है, लेकिन इन दोनों कंडीशंस में जो हमने आई लिखा है वो कैपिटल है। That was our first rule, I am a doctor, my brother and I went hiking last summer. Okay, so पहला रूल यही था। हो सकता होप कि आपको ये चीज़ क्लियर हो गई होगी कि जब कभी हम पर्सनल प्रोनाउन आई का यूज़ करते हैं तो वो हमेशा जो है वो कैपिटल फॉर्म में ही लिखा जाता है। ओके, रूल नंबर टू आता है आफ्टर कॉमा। ये चीज़ बहुत कंफ्यूजिंग होती है, हमें पता नहीं होता है कि कॉमा के बाद जो है वो कब हम कैपिटल अल्फ़ाबेट से शुरू करते हैं और कब हम जो है वो स्मॉल अल्फ़ाबेट से शुरू करते हैं। आप याद रखिएगा कि हमेशा कॉमा के बाद, जैसे हम लिखते हैं ना ये कॉमा ऐसा करके, कॉमा के बाद अगर कोई प्रॉपर नाउन प्रेजेंट है। अब प्रॉपर नाउन क्या होता है? किसी भी चीज़ का जो अपना दिया हुआ नाम होता है उसको हम प्रॉपर नाउन कहते हैं। नाउन पूरा जो है वो टॉपिक है, आप वीडियोस चेक कर सकते हैं। इसीलिए मैं हमेशा बोलता हूं कि आप जो है वो चीज़ों को जो है वो साइड बाय साइड पढ़ते रहा करिए, ताकि नेक्स्ट जो टॉपिक्स आते हैं उनमें आपको कंफ्यूजन ना हो। प्रॉपर नाउन प्रेजेंट होता है तो वहाँ पर CAPITALIZATION का यूज़ होता है, राइट। अगर कॉमा के बाद कोई प्रॉपर नाउन, किसी नाउन का नाम, जो नाम प्रॉपर नाउन हो, जैसे फॉर एग्जांपल आप अगर ये बोलें कि कॉमा के बाद राम आ गया, तो राम का जो आर होगा वो कैपिटल होगा, क्योंकि राम एक लड़के का प्रॉपर नाउन है। ओके, सो वही चीज़ यहाँ पर मैंने बताई है कि कॉमा के बाद अगर प्रॉपर नाउन प्रेजेंट है तो वहाँ पर CAPITALIZATION का यूज होगा, राइट। यहाँ पर एग्जाम्पल मैंने लिखे हुए हैं दो, how for example how are you, comma, comma के बाद सीमा, राइट। सीमा आपको पता है एक प्रॉपर नाउन है। सीमा क्या है? एक प्रॉपर नाउन है, एक गर्ल का नाम है सीमा। How are you, यहां पर कॉमा था, कॉमा के बाद जो एस हम लिखेंगे वो हमारा कैपिटल आएगा। सो ये हमारा रूल नंबर टू था कि जब कभी हमारे पास कॉमा की सिचुएशन होती है और कॉमा के बाद जो हमारे पास नाम हम लिखते हैं वो हमेशा लाइक प्रॉपर नाउन जो होता है वहां पर CAPITALIZATION का यूज होता है। रूल नंबर थ्री हमारे पास आता है use a capital letter for abbreviation. Abbreviation क्या होता है? किसी भी इंडस्ट्री, किसी भी चीज का जो नाम होता है उसका जो शॉर्ट फॉर्म होता है, लाइक you के, यू एस ए, इस तरीके से जो नाम होते हैं, किसी यूनिवर्सिटी का नाम है डी यू, एल यू, है ना, जे एन यू, इस तरीके के जो नाम होते हैं, सो उनके जो शॉर्ट फॉर्म्स होते हैं उनको हम एब्रीवेशन बोलते हैं। Use a capital letter for abbreviations. हमेशा याद रखिए जब कभी एब्रीवेशन हम लिखते हैं तो या शॉर्ट फॉर्म हम लिखते हैं तो वहां पर कभी भी जो है वो हम स्मॉल लेटर्स का यूज नहीं करते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे यहां पर लिखा हुआ है मैंने my friend is from U K. अब आप देखेंगे यूके में यू भी कैपिटल है और के भी कैपिटल है। दूसरा एग्जाम्पल यहां पर लिखा हुआ है I am a student at L U. L U का मतलब for example Lucknow university. So यहां पर एल यू में एल भी कैपिटल है और यू भी कैपिटल है। सो यहां पर हमने अभी तक जो है वो तीन रूल्स यहां पर डिस्कस किए हुए हैं CAPITALIZATION के। पहला था कि जब कभी हम पर्सनल प्रोनाउन आई का यूज करते हैं, चाहे वो सेंटेंस के शुरुआत में हो, बीच में हो या लास्ट में हो, आई हमेशा कैपिटल आता है। दूसरा एग्जाम्पल था, दूसरा रूल जो था हमारा कि कॉमा के बाद अगर कोई प्रॉपर नाउन आता है तो वहाँ पर CAPITALIZATION का यूज़ होता है, जैसा मैंने यहाँ पर how are you comma उसके बाद सीमा का एग्जाम्पल लेके बताया। थर्ड रूल था use of use a capital letter for abbreviations. जब कभी हम शॉर्ट फॉर्म्स लिखते हैं किसी भी नाउन के नाम को लेकर के, सो वहाँ पर हम हमेशा कैपिटल अल्फ़ाबेट का यूज़ करते हैं। ये हमारे पास तीन रूल थे। अब हम जो हैं वो आगे के रूल्स यहाँ से डिस्कस करेंगे। So here comes our rule number four, five, six and seven. जैसा अभी हमने तीन रूल जो हैं इससे पहले डिस्कस किए, अभी हम अपने नेक्स्ट रूल्स को डिस्कस करते हैं। रूल नंबर फोर ये कहता है, जो कि सबको पता है, जिससे मैंने अपनी बात स्टार्ट की थी या, या लेक्चर स्टार्ट किया था, कि हम सबको पता है कि जब कभी हम कोई नया सेंटेंस लिखते हैं, लाइक पहला सेंटेंस हो या फुल स्टॉप के बाद का जो सेंटेंस होता है, उसका पहला जो अल्फ़ाबेट होता है वो हमेशा कैपिटल हम लिखते हैं। वही चीज़ है कि use a capital letter at the beginning of a sentence, कि जब कभी कोई हम नया सेंटेंस स्टार्ट करते हैं, अब नया सेंटेंस या तो बिगिनिंग में होगा, लाइक जो जिससे हम अपनी बात शुरू कर रहे हैं, या नया सेंटेंस हम उसको भी बोलते हैं जो कि फुल स्टॉप के बाद, अगर आप एक पैरा पढ़ रहे हैं तो फुल स्टॉप के बाद जो नया सेंटेंस हमारा शुरू होता है उसको भी हम नया सेंटेंस ही मानते हैं, राइट। सो उन दोनों कंडीशंस में हमारे पास जो पहला अल्फ़ाबेट होगा वो हम कैपिटल लिखेंगे। जैसा कि मैंने यहाँ पर दो सेंटेंसेस को मिला करके लिखने की कोशिश की है। For example, going out for a walk is good for health. Okay, यहां पर गोइंग का जो जी है ये कैपिटल है, इसके बाद यहां पर फुल स्टॉप आ गया, फुल स्टॉप के बाद एक नया सेंटेंस आया, it is also fun, यहां पे आई जो है वो कैपिटल है। सो, इस कंडीशन में जहां पर हमारा एक नया सेंटेंस शुरू होता है वहां पर पहला अल्फाबेट जो होता है वो हमारा कैपिटल से लिखा जाता है, राइट। रूल नंबर फाइव क्या कहता है? रूल नंबर, ये बहुत ईजी है, इसमें कुछ लाइक अभी तक हो सकता है इससे पहले जो मैंने बताया वहां पर थोड़ा सा नया आपको कुछ सीखने को मिला होगा। रूल नंबर फोर जो है ये बहुत कॉमन है, यही एक ऐसी चीज़ है मेरे ख्याल से जो सबको पता होती है कि हम कोई भी सेंटेंस स्टार्ट करते हैं तो वहां पर पहला अल्फ़ाबेट कैपिटल, और यही हम सिखाते भी हैं कि पहला अल्फ़ाबेट जो है वो नए सेंटेंस का कैपिटल में लिखिए, राइट। बट इसके अलावा भी दूसरी चीज़ें हैं जिनको कि मैंने टोटल यहाँ पर सेवन रूल्स के अंडर जो है वो आ, क्या कहें उसको कि समराइज़ करने की कोशिश की है ताकि आपको फुल कॉन्सेप्ट मिल सके। रूल नंबर फाइव हमारा क्या कहता है, use a capital letter with people's name. जब कभी हम किसी बंदे का नाम लिखते हैं, किसी आदमी का, औरत का, बच्चे का, लड़के का, लड़की का, किसी भी पर्सन का नाम लिखते हैं, सो उस कंडीशन में उस बंदे का जो नाम होता है उसका पहला अल्फ़ाबेट हमारे पास कैपिटल होना चाहिए। For example, my favourite singer is Kishore. यहाँ पर किशोर साहब के नाम के साथ जो के लिखा हुआ है ये मैंने कैपिटल में लिखा हुआ है। तो ये रूल नंबर फाइव था। जब कभी किसी हम आदमी का नाम, किसी पर्सन का नाम जो है वो लिखने की कोशिश करते हैं, लिखते हैं, सो उस कंडीशन में वहाँ पर जो पहला अल्फ़ाबेट होगा वो चाहे सेंटेंस के शुरुआत में हो, बीच में हो, आखिर में हो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, उसका पहला अल्फ़ाबेट हमेशा कैपिटल ही होगा। ओके, रूल नंबर सिक्स और सेवन जो है वो बहुत ईजी हैं। सेम इसी का थोड़ा सा जो है वो कह लीजिए कि एक्सपेंडेड रूल्स हैं कि यहाँ पर जैसे मैंने लिखा कि, कि कभी किसी बंदे के नाम के का जो पहला अल्फ़ाबेट होता है वो कैपिटल होता है। इसी तरीके से जब कभी हम किसी कंट्री का नाम लिखते हैं, किसी सिटी का नाम लिखते हैं, किसी लैंग्वेज का नाम लिखते हैं, किसी नेशनैलिटी का नाम लिखते हैं या रिलीजन का नाम लिखते हैं। ओके, कंट्री किसी देश का नाम, सिटी किसी शहर का नाम, लैंग्वेज किसी भाषा का नाम, नेशनैलिटी कोई आ, कि आप किस आ, कंट्री से ताल्लुक़ रखते हो, आपकी नेशनैलिटी क्या है, राइट, उसको आ, क्या बोलते हैं, उसका भी जो फर्स्ट अल्फ़ाबेट होगा वो कैपिटल में आएगा। इसके अलावा रिलीजन, आप किस धर्म को फॉलो करते हो, आ, उसका भी जो पहला अल्फ़ाबेट होगा वो कैपिटल में आएगा। तो इसको याद रखिए, country name, city name, language, nationality या रिलीजन, इन सब का जो फर्स्ट अल्फ़ाबेट जब कभी हम इनको सेंटेंस में लिखते हैं तो वहाँ पर जो पहला अल्फ़ाबेट होता है वो कैपिटल में आएगा। यूज रूल नंबर सेवन हमारे पास आता है, use a capital letter for days और मंथ ऑफ the year. जब कभी हम किसी दिन का नाम लिखें या किसी महीने का नाम लिखें, सो इन दोनों कंडीशन में जो हमारा पहला अल्फ़ाबेट आएगा वो कैपिटल में आएगा। इसी में हमने मैंने कोशिश की है कि रूल नंबर सिक्स और सेवन के जो एग्जाम्पल्स हैं, ये एक कॉमन मैंने यहाँ पर एग्जाम्पल का एक बनाया हुआ है, इसमें लिखा हुआ है फॉर एग्जाम्पल अक्टूबर। अक्टूबर एक महीने का नाम है जिसका पहला अल्फ़ाबेट ओ, ओ जो है वो कैपिटल है। इसी तरीके से मंडे, मंडे में एम कैपिटल है। अमेरिका, अमेरिका में ए कैपिटल है। हिंदू, ये एक रिलीजन को शो करता है, हिंदू, मुस्लिम या जितने भी रिलीजन आप सोच सकते हैं, जब आप उनको लिखेंगे तो उनका पहला अल्फ़ाबेट जो है वो कैपिटल में आएगा। या अमेरिकन, ये एक नेशनैलिटी को शो करता है। सो कहने का मतलब ये हुआ कि जब कभी आप कोई नाम लिखें, चाहे वो नाम या किसी देश का हो, शहर का हो, किसी भाषा का हो, किसी नेशनैलिटी का हो, किसी धर्म का हो, या कि दिन का हो या महीने का हो, जब इन नामों को आप लिखते हैं तो उनका पहला अल्फ़ाबेट हमेशा कैपिटल लिखा जाता है। ओके, सो यहाँ पर मैंने हमने जो है वो सेवन रूल्स जो है डिस्कस किए हैं CAPITALIZATION से रिलेटेड, कि जब हम ENGLISH WRITING करते हैं, किसी पैराग्राफ को लिखते हैं या हम जो हमारे घर में बच्चे होते हैं उनको सिखाने की कोशिश करते हैं, या एज अ टीचर भी अगर हम अपने स्टूडेंट्स को पढ़ाने की कोशिश करते हैं ENGLISH WRITING में, तो हमें इन सब इन सारी चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए जब हम CAPITALIZATION का टॉपिक पढ़ते हैं कि कहाँ पर ENGLISH WRITING में हम कैपिटल अल्फ़ाबेट को यूज़ करते हैं, जो कि कंपलसरी है, अदरवाइज़ आपकी राइटिंग के मार्क्स जो हैं वो कट जाएंगे। बहुत सारे एग्जाम्स में आपकी राइटिंग को चेक किया जाता है और इन्हीं सारे पॉइंट्स के बेस पे जो है वो चेकिंग होती है। ये पहला पार्ट था चूंकि Introduction to WRITING में। इसके अलावा भी सेंटेंस है, कहाँ पर आप पंक्चुएशन जिसमें comma, full stop, question mark, exclamation mark, ये कहाँ पर यूज़ किए जाते हैं या इनकी इंपॉर्टेंस क्या होती है, तो इसके कई पार्ट होते हैं जो कि हमको वन बाय वन स्टडी करना होता है। खैर वो बात की बात है। आज जो हमने पढ़ा है वो CAPITALIZATION से रिलेटेड पढ़ा है। ENGLISH WRITING में सात रूल हमने डिस्कस किए। होप कि आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। आप अपने कॉमेंट से बता सकते हैं कि क्या कन्फ्यूज़न है या क्या टॉपिक आप और आगे जो है इसके पढ़ना चाहते हैं। ठीक है, सो इसके बाद के जो वीडियोस हैं, फॉर एग्जांपल मैंने जैसा अभी बताया कि ये एंड नहीं है राइटिंग के कॉन्सेप्ट का, इसके अलावा भी इसमें कुछ चीज़ें होती हैं जिनको कि हम वन बाय वन आने वाले वीडियोस में जो है वो डिस्कस करेंगे। Till then take care.